हेलो दोस्तों, देसी किचन में स्वागत है आपका। और आज मैं बनाने जा रही हूँ कृष्ण जी के chappan bhog में से एक भोग dhaniya panjiri. दोस्तों, dhaniya panjiri कृष्ण जी के प्रसाद में से एक प्रसाद है जो उनको बहुत ही प्रिय है। तो चलिए आज हम लोग dhaniya panjiri की recipe शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने गैस पे एक पैन ले लिया है और इसमें एक चम्मच मैं घी ले रही हूँ। इसमें ज़्यादा घी की ज़रूरत नहीं पड़ती है, एक चम्मच में हो जाएगा। तो इस घी में मैं ये आठ से दस बादाम छोटे-छोटे कट कर ली हूँ, इसको फ्राई कर लेंगे। एक से आधे मिनट के लिए करेंगे, ज़्यादा टाइम के लिए नहीं करना है। इसको थोड़ा सा बस रोस्ट करना है। और ये देखिए, ये हमारा बादाम हो गया। अब इसको हम लोग किसी बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे और उसी घी में जो घी थोड़ा बचा है उसमें हम लोग काजू लेंगे। आठ से दस काजू मैंने लिया है, इसको भी कट कर लिया है छोटे-छोटे, और इसको भी एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, ये लगभग काजू भी हमारे हो चुके हैं। इसको भी हम लोग ट्रांसफ़र कर लेते हैं किसी बर्तन में। अब सेम उसी पैन में एक छोटी कटोरी से मैंने मखाना लिया है। मखाने को छोटा-छोटा मैंने तोड़ के क्रश कर लिया है और इसको भी एक मिनट के लिए फ्राई कर देंगे, जिससे ये क्रिस्पी हो जाए अच्छी तरह से। ये देखिए, ये हमारा मखाना भी हो गया। अब इसको हम लोग निकाल लेंगे दूसरे बर्तन में। और सेम उसी पैन में मैंने एक कटोरी नारियल का बूरा ले लिया है और इसको भी आधे मिनट के लिए हम लोग उसी पैन में चलाते हुए भून लेंगे। और ये देखिए, ये आधे मिनट में बिल्कुल भुन गया है। अब इसको भी हम लोग किसी बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और ये मैंने पाँच बड़े चम्मच के करीब dhaniya लिया है, जो अक्सर हम लोगों के घर में रहता है, वही dhaniya मैंने लिया है और साफ़ dhaniya लिया है क्योंकि हम लोग भोग बना रहे हैं इसलिए। और इसको भी एक मिनट के लिए भून लेंगे। और इसकी खुशबू मेरे किचन में बहुत फैल गई है और काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है। और ये देखिए, इसको भी हम लोग निकाल लेंगे। इन सारी चीज़ों को हम लोग ठंडा कर लेंगे। ये देखिए, मैंने सारी चीज़ों को ठंडा कर लिया है। अब इन सारी चीज़ों को हम लोग एक साथ मिक्स कर देंगे। ड्राई फ्रूट, dhaniya और नारियल का बूरा, ये देखिए, ये सारी चीज़ें मैंने मिक्स कर ली हैं। अब इसी में हम लोग चीनी ऐड करेंगे। ये मैं चार चम्मच के करीब इसमें चीनी ऐड कर रही हूँ। आप लोग अपने स्वाद के अनुसार चीनी ऐड करें। और मैं थोड़ा सा इसमें आधा चम्मच के करीब छोटी इलायची का पाउडर भी ऐड कर रही हूँ, जिससे काफ़ी अच्छी खुशबू भी आएगी और टेस्ट भी आएगा। और इसको भी हम लोग मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए, ये हमारी dhaniya panjiri बनके बिल्कुल रेडी हो चुकी है। ये कृष्ण जी का भोग बिल्कुल बन के रेडी हो चुका है। आप लोग जन्माष्टमी में ये भोग बनाएं और कृष्ण जी को भोग लगाएं। मेरी recipe आप लोगों को कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइए। और मेरा video अच्छा लगे तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। और आप लोगों को मेरी तरफ से हैप्पी जन्माष्टमी। Thank you.